Hello everyone, welcome to my channel Raise to Power by Suman Sindhwani. तो यूनिट फाइव स्टार्ट किया था कल हमने डाटा हैंडलिंग, और कल डाटा हैंडलिंग में हमने pictographs, bar graphs, double bar graphs और हिस्टोग्राम्स के बारे में पढ़ा था। और आज हम इस टॉपिक में पढ़ेंगे सर्कल ग्राफ्स और Pie charts and probability. तो आइए दो टॉपिक पढ़ेंगे हम, सर्कल ग्राफ्स एंड probability. तो सबसे पहले हमें ये पता होना चाहिए कि व्हाट इज सर्कल ग्राफ और Pie chart. तो data represented in the form of a circle. जब हम सर्कल की फॉर्म में डेटा को रिप्रेजेंट करते हैं तो उसे हम सर्कल ग्राफ या Pie chart कहते हैं। और circle graph shows relation between a whole and its part. Circle graph एक पूरी चीज का रिलेशन उसके पार्ट्स के साथ शो करता है कि एक होल का कितना पार्ट किस क्वांटिटी को मिला हुआ है। And whole circle is divided into sector. इसमें क्या करते हैं, हम पूरे सर्कल को सेक्टर्स में डिवाइड कर देते हैं और sum of all the central angles in a circle graph is 360 degree. Central angle means circle के सेंटर पे जो एंगल बनता है, अब सेंटर पे मीन्स एक पॉइंट है और उसके चारों तरफ जो सर्कल बना तो उसका सम क्या होता है। यहाँ पे सेंटर के चारों, आपको पता है एक पॉइंट के चारों तरफ सभी एंगल्स का सम कितना होता है, 360 डिग्री। तो central angle in a circle graph is 360 degree. तो ये देखो बेटा, ये सर्कल ग्राफ बने हुए हैं कि सर्कल के अंदर एक स्टूडेंट पूरा अपना एक दिन का टाइम कैसे स्पेंड करता है उसको एक सर्कल की हेल्प में शो किया गया है। जैसे यहाँ देखने से आपको दिख रहा है sleep eight hours, mean eight hours वो सोने में टाइम लगा देता है, सिक्स आवर्स स्टूडेंट का स्कूल में स्पेंड हो जाता है और थ्री आवर्स, तो थ्री आवर्स का जो टाइम है वो प्ले में मीन्स खेल में लगा लगाता है। और इसी तरह से थ्री आवर्स अदर एक्टिविटीज में और ये फोर आवर्स होमवर्क में लगा रहा है। इस तरह से उसका ट्वेंटी फोर आवर्स का जो टाइम शेड्यूल है उसको सर्कल में डिवाइड करके दिखाया गया है। तो देखने से हमें दिख रहा है सबसे ज़्यादा टाइम वो बच्चा किस चीज़ में लगा रहा है, सोने में, फिर स्कूल में, फिर फोर आवर्स होमवर्क करने में लग रहे हैं और ऐसे ही थ्री आवर्स और थ्री आवर्स अदर एक्टिविटीज़ और प्लेइंग में लग रहे हैं। तो देखते ही हम समझ सकते हैं, इस Pie chart को रीड कर सकते हैं कि बच्चा अपने पूरे दिन का कौन सा टाइम किस एक्टिविटी में लगा रहा है। इसी तरह से ये दूसरा सर्कल ग्राफ यहाँ शो किया गया है कि age group of people in a town, एक टाउन में कि किस एज ग्रुप के लोग रहते हैं वो इस ग्राफ से दिखाए गए हैं। और देखते हुए दिख रहा है, ये देख लो पूरे ग्राफ का ये हाफ सेमी सर्कल आपको दिख रहा है। 15 से 60 इयर्स तक के जो पीपल हैं 50,000 पीपल हैं। 0 से 14 इयर्स के 30,000 हैं और इस तरह से 60 इयर्स एंड अबव 20,000 पीपल हैं। तो हम इस Pie chart को देख कर ही समझ सकते हैं कि उस टाउन में सबसे ज़्यादा लोग किस एज के हैं, 15 टू 60 इयर्स के। इसी तरह से ये और Pie chart में दिखाए हुए हैं। देखो 50% गर्ल्स हैं, 50% बॉयज़ हैं स्कूल्स में, उसका चार्ट बनाया है। मेन स्कूल में आधे लड़के हैं और आधी लड़कियां हैं। इसी तरह से ट्रांसपोर्ट टू स्कूल का ग्राफ शो किया गया है कि 40% स्टूडेंट स्कूल में पैदल चल के आते हैं, 40% बस या कार से आते हैं और बाकी 20% साइकिल से आते हैं। तो आप देख सकते हो कि किसी क्वांटिटी को रिप्रेजेंट करने के लिए जो ये जो पोर्शन है, इस पोर्शन को हम क्या बोलते हैं, सेक्टर। तो जो क्वांटिटीज होती हैं सर्कल ग्राफ में वो सेक्टर में डिवाइड होती हैं। तो हम देखते हैं बेटा कि Pie chart बनाया कैसे जाता है। To draw a Pie chart, ये टेबल हमें गिवन है क्वेश्चन में कि किन लोगों को, कितने लोगों को कौन कौन सा कलर पसंद है। जैसे ब्लू कलर 18 पीपल को पसंद है, ग्रीन 9 को, रेड 6 को और येलो 3 पर्सन्स को पसंद है ये कलर। और आपको इसके लिए एक सर्कल ग्राफ और Pie chart बनाना है। तो यहाँ पे नीचे टोटल भी गिवन है, इन सब का टोटल है इन पीपल का 36। और अगर टोटल नहीं गिवन होता तो हम खुद टोटल कर लेते हैं। तो आपको पहले भी बताया है जो Pie chart होता है एक होल का, एक होल को कितने पार्ट्स में डिवाइड किया गया है उसका रिलेशन होता है। मीन्स एक पूरे सर्कल के अंदर ब्लू कलर को कितना पार्ट मिलेगा, मीन्स क्या उसकी फ्रैक्शन होगी। तो पहले हम फ्रैक्शन निकालेंगे। 18 पीपल को ब्लू कलर पसंद है, कितने में से, 36 में से। तो इसकी फ्रैक्शन क्या बन जाएगी, 18 अपॉन में 36। ऐसे 9 पीपल को क्या पसंद है, ग्रीन कलर, कितने पीपल में से टोटल क्या है, 36, और टोटल 36 नीचे ही लिखा जाएगा। तो this is 9 upon 36। ऐसे 6 पीपल को रेड कलर पसंद है तो उसके लिए फ्रैक्शन क्या बन जाएगी, 6 अपॉन 36। और येलो 3 पीपल को पसंद है तो this is 3 upon 36। तो ये सबकी हमारे पास फ्रैक्शन बन गई।
नेक्स्ट मैंने लिखा है सेंट्रल एंगल। किसी भी Pie chart को बनाने के लिए हर एक क्वांटिटी के लिए हमारे पास सेंट्रल एंगल होना चाहिए। मीन्स जो सेंटर पे एंगल बनेगा वो कितना होगा। तो जब भी हमें सेंट्रल एंगल निकालना है, आपको पता है सेंट्रल एंगल का जो सम होता है वो 360 डिग्री होता है। इसलिए जब भी हमें सेंट्रल एंगल निकालना होता है तो फ्रैक्शन को 360 से मल्टीप्लाई करना पड़ता है। जैसे हमारे पास ब्लू कलर के लिए फ्रैक्शन है 18 अपॉन थर्टी सिक्स और सेंट्रल एंगल निकालने के लिए मल्टीप्लाई बाय 360 डिग्री, तो 36 टेन जा और 180 टेन जा 180 डिग्री का एंगल बन गया हमारे पास। इसी तरह से next fraction nine by thirty six है तो nine by thirty six multiply by three sixty degree, thirty six ten जा और टेन नाइन जा नाइन्टी डिग्री हो जाएगा। इसी तरह से नेक्स्ट के लिए हम निकाल लेंगे और ये हमारे पास सेंट्रल एंगल आ जाएगा 60 डिग्री का। मीन्स जब भी हमें Pie chart बनाना है तो हमें सेंट्रल एंगल चाहिए। सेंट्रल एंगल निकालने के लिए हम 360 डिग्री से मल्टीप्लाई करते हैं और सेंट्रल एंगल से पहले हम फ्रैक्शन में लिख लेते हैं, क्वांटिटी के नीचे टोटल लिखते हैं तो फ्रैक्शन बन जाती है। 360 डिग्री से मल्टीप्लाई करते हैं तो ये एंगल बन जाते हैं। हमारे पास एंगल आ गया 180, 90, 60, 30 और सिक्सटी और 30 का। हम चेक कर सकते हैं कि हमारे एंगल्स ठीक आए कि नहीं है। अगर इन सभी एंगल्स का सम 360 डिग्री है, it means हमारी कैलकुलेशन यहाँ पे ठीक है। अगर यहाँ पे हमारा सम ठीक नहीं आ रहा, 360 डिग्री नहीं आ रहा, मीन्स हमारा सम कहीं ना कहीं गलत है। अब देखेंगे सेंट्रल एंगल निकालने के बाद हम Pie chart कैसे बनाते हैं। Pie chart बनाने के लिए हम कितनी भी रेडियस का एक सर्कल ले लेते हैं। कितनी भी रेडियस का हमने एक सर्कल ले लिया, उसके बाद हमने एक लाइन लगा दी, स्केल से लगानी है आपने, लाइन लगा दी, एक रेडियस लगा दी। और एक रेडियस लगाने के बाद आप समझ लो कि ये आपके पास कोई सर्कल नहीं है और आपको इस लाइन सेगमेंट के ऊपर आपको एंगल बनाना है। तो आप नीचे से स्टार्ट कर सकते हैं या ऊपर से स्टार्ट कर सकते हैं। फोर एंगल्स हैं, फोर में से आपको थ्री एंगल्स बनाने पड़ेंगे और जो बचेगा वो फोर्थ एंगल अपने आप बन जाएगा। तो आप यहाँ से स्टार्ट कर सकते हैं थर्टी डिग्री से, नाइन्टी से, एट्टी से और वन नाइन्टी और वन एट्टी डिग्री से यहाँ तक पहुँच सकते हैं कि ये तीन एंगल बनाएँगे तो फोर्थ वन एट्टी डिग्री का अपने आप बच जाएगा। या आपको पता है थ्री सिक्सटी डिग्री का टोटल एंगल होता है, अगर हम डायामीटर बना दें तो एक पार्ट वन एट्टी डिग्री का एंगल अपने आप ही बन जाएगा। ठीक है, उसके बाद आप 90 डिग्री का एंगल डी से बना सकते हैं, 60 डिग्री का, 30 डिग्री का बना सकते हैं। तो 180 डिग्री के लिए मान लो मैंने एक पूरी स्ट्रेट लाइन लगा दी ये, तो ये जो एंगल बन गया, आपको पता है डी के अंदर 180 डिग्री का एंगल है सेंट्रल एंगल, और 180 डिग्री हमारी किस क्वांटिटी को शो कर रहा था? ब्लू कलर को। तो यहाँ पे हमने लिख दिया ब्लू कलर। इसके बाद हमें 90 डिग्री का एंगल बनाना है, नीचे का पोर्शन तो पूरा हमारा बन गया, ये 180 डिग्री तो पूरा हमारा ब्लू कलर के लिए कवर हो गया। और अब आगे आगे आपको बनाना है ग्रीन कलर के लिए 90 डिग्री। तो कैसे बनाएँगे आप 90 डिग्री का एंगल? डी की हेल्प से आप बनाएँगे। तो 90 डिग्री का एंगल बनाने के लिए देखो ये लाइन थी मेरे पास, ये लाइन थी और इसके ऊपर मैंने ये डी सेट कर दिया है और ये आपको 90 डिग्री दिख रहा है, तो 90 डिग्री के मैंने यहाँ पे डॉट लगा ली है और इसके बाद डी को हटा देंगे और इसको हम मिला लेंगे। तो ये हमारा, इसको मिलाना है आपने 90 डिग्री की सीध में आपको मिलाना है स्केल से, लेकिन जो लाइन आपने लगानी है वो आपकी सर्कल से बाहर नहीं जानी चाहिए। तो इस तरह से ये 90 डिग्री का हमने एंगल बना लिया। तो ये 90 डिग्री का एंगल बन गया ग्रीन कलर के लिए। नेक्स्ट आपको बनाना था 60 डिग्री का एंगल। अब 60 डिग्री का एंगल कहाँ बनाएँगे? पहले हमारे पास ये रेडियस थी, इस पे हमने डी रखा और 90 डिग्री का एंगल बना लिया। अब आप अपने पेज को घुमा सकते हैं, देखिए इसको घुमा लिया, जो नई लाइन आपके पास आई है ये, पहले ये लाइन थी, इस पे हमने एंगल बनाया, अब नई लाइन हमारे पास ये आ गई है, देखो ये वाली। तो इस पे डी को सेट करेंगे, इस लाइन पे, इस रेडियस पे डी को सेट करेंगे और 60 डिग्री का एंगल बनाएँगे। ऐसे डी रखोगे आप, ये देखिए ये आपने इसके ऊपर डी सेट कर दिया इस तरह से ये, और 60 डिग्री का आप एंगल बनाओगे, आप देखेंगे हमारी लाइन इस तरफ है, ये लाइन है जिसमें हमने बनाना है जो नीचे दिख रही है, और यहाँ से आप देखोगे जहाँ जीरो होती है उस लाइन में देखते हैं हम, और ये 60 डिग्री का एंगल है, और ये हमने 60 डिग्री की डॉट लगाई और डी को हटा लेंगे और इसे हम मिला लेंगे। इस तरह से ये ज्वाइन करने से 60 डिग्री का एंगल बन गया जो रेड कलर को शो कर रहा है, और जो बाकी ये बच गया इसको हमने बनाया नहीं है, जो बाकी ये बच गया एंगल ये 30 डिग्री का है। आप इसको मेजर करके भी देख सकते हो और देखने से भी दिख रहा है 60 डिग्री से आधा ही है ये 30 डिग्री का, और ये कलर बन गया येलो। इस तरह से हमने जो पर्सन्स को कलर पसंद थे वो Pie chart से शो किया, और देखने से हमें दिख रहा है कि सबसे ज्यादा कलर ब्लू पसंद था, फिर ग्रीन, फिर रेड और येलो। तो जिस, जिस कलर के लिए जितना ज्यादा नंबर था उसके लिए सेंट्रल एंगल भी उतना ज्यादा आया है, और उस कलर के लिए ये जो सेक्टर है हमारे सर्कल में वो भी सबसे ज़्यादा है। तो जो क्वांटिटी की फ्रिक्वेंसी जितनी ज़्यादा होती है, जैसे 18 इसकी फ्रिक्वेंसी है ब्लू कलर की, तो इसके लिए सेक्टर भी उतना बड़ा आया है। जैसे ग्रीन कलर की फ्रिक्वेंसी उससे कम है तो उसके लिए उसके सेंट, सेक्टर उससे कम आया है। इसी तरह से रेड कलर का और येलो कलर का सेक्टर आया है। इस तरह से हम कोई भी पाई चार्ट बना सकते हैं। पहले फ्रैक्शन में लिखना है हर एक क्वांटिटी को और उसके बाद सेंट्रल एंगल निकालना है, और सेंट्रल एंगल निकालने के लिए हम हमेशा 360 डिग्री से ही मल्टीप्लाई कर सकते हैं और इस तरह से हम कोई भी पाई चार्ट इजीली बना सकते हैं। और नेक्स्ट हम पढ़ेंगे probability. सो probability start करने से पहले हम probability से रिलेटेड कुछ डेफिनेशंस देख लेते हैं। And first one is experiment. An activity which has some well defined results is called an experiment. The results of the experiment obtained are known as outcomes. कोई एक्टिविटी हम करते हैं तो उसके कुछ फिक्स्ड रिजल्ट्स होते हैं, उनको हम क्या कहते हैं? एक्सपेरिमेंट। और जो वो रिजल्ट्स आते हैं उनको क्या बोलते हैं हम? आउटकम्स। जैसे हमने एक एक्टिविटी की कि हमने एक डाइस थ्रो किया, तो डाइस थ्रो किया तो हमें पता है क्या रिजल्ट्स आएंगे, उसके वेल डिफाइंड रिजल्ट्स उसमें क्या है कि उसमें numbers 1 2 3 4 5 6 आ सकते हैं, इसके अलावा कुछ नहीं आ सकता। तो ये एक्टिविटी क्या कहलाएगी? एक्सपेरिमेंट। और इसके रिजल्ट्स जो 1 2 3 4 5 6 आएंगे वो क्या होंगे? इसके आउटकम्स। इसके बाद नेक्स्ट है trial. If an experiment is performed once it is called a trial. जब कोई एक्सपेरिमेंट सिर्फ एक ही बार किया जाता है तो उसे हम क्या कहते हैं? ट्रायल। और सबसे इंपॉर्टेंट ये हमारी टर्म है रैंडम एक्सपेरिमेंट। कि रैंडम एक्सपेरिमेंट क्या होता है? An experiment in which we know all the possible outcomes. एक एक्सपेरिमेंट जिसे में हमें सारे पॉसिबल आउटकम्स पता है कि क्या आ सकते हैं, but can't predict the exact result. लेकिन जो एग्जैक्ट रिजल्ट है उसका हमें पता नहीं है कि क्या आएगा, उसे रैंडम एक्सपेरिमेंट कहते हैं। जैसे हमने एक डाइस थ्रो किया तो हमें पता है कि उसमें से क्या आ सकता है, रिजल्ट क्या आ सकते हैं, 1 2 3 4 5 6, लेकिन एग्जैक्टली क्या आएगा वो हमें नहीं पता। तो ऐसे एक्सपेरिमेंट को क्या बोला जाता है? Random experiment. And next is event. If we toss a coin, मानो हमने एक सिक्का उछाला तो पॉसिबल आउटकम्स आर हेड और टेल, तो हेड और टेल आ सकते हैं। और these possible outcomes of trial are known as event. तो इस ट्रायल के जो ये पॉसिबल आउटकम्स हैं उनको इवेंट कहते हैं।
तो probability निकालने का हमारे पास फॉर्मूला है कि probability of an event, किसी इवेंट की probability क्या होती है, number of favourable outcomes upon में टोटल आउटकम्स। फेवरेबल आउटकम्स वो होते हैं जो आउटकम्स हमें चाहिए। जैसे हमने डाइस थ्रो किया और हमें कोई प्राइम नंबर चाहिए तो हमारे फेवरेबल आउटकम्स कौन हो गए, प्राइम नंबर टू थ्री फाइव। मान लो हमने कॉइन थ्रो किया तो हमें हेड चाहिए तो हमारा फेवरेबल आउटकम कौन हो गया, हेड। और टोटल आउटकम्स किसी भी एक्सपेरिमेंट को करने पे जितने भी टोटल आउटकम्स होते हैं that are total outcomes. तो when a die is thrown find the probability of getting a prime number. तो एक एग्जांपल से समझ लेते हैं हम कि probability कैसे फाइंड की जाती है। तो अगर एक डाइस को थ्रो किया जाता है तो प्राइम नंबर आने की probability क्या है। तो अब डाइस थ्रो करते हैं तो टोटल आउटकम्स क्या है हमारे पास, one two three four five six, total कितने हो गए ये सिक्स। और फेवरेबल आउटकम्स क्या है, प्राइम नंबर। और इसमें से हमारे पास देखें प्राइम नंबर है टू थ्री और फाइव, यानी थ्री नंबर्स प्राइम है। तो probability क्या होगी, number of favourable outcomes upon में टोटल आउटकम्स। फेवरेबल थे हमारे थ्री आउटकम्स, टोटल आउटकम्स थे सिक्स, तो लोएस्ट टर्म में लाएंगे तो क्या बन जाएगा ये वन बाई टू। जब भी हम डाइस को थ्रो करते हैं तो हमेशा हमारे टोटल आउटकम्स कितने रहते हैं, सिक्स ही रहते हैं, लेकिन फेवरेबल आउटकम्स चेंज होते रहते हैं। मीन्स अगर हमारे को ऐसे बोल दें कि find the probability of getting a number less than seven, seven से छोटा नंबर, तो ये इसमें से जो भी नंबर आएंगे ये सब लेस देन सेवन है, तो हमारे फेवरेबल आउटकम्स भी क्या हो जाएंगे, one two three four five six. तो probability क्या हो जाएगी, सिक्स अपॉन सिक्स वन। जो probability होती है उसकी वैल्यू हमेशा जीरो से वन के बीच में ही रहती है। जीरो तब होती है probability जब कोई, जब कोई इवेंट इम्पॉसिबल होता है, कि कोई हमने एक्सपेरिमेंट किया और उसमें जो हमारा फेवरेबल आउटकम है वो आ ही नहीं रहा। मीन्स अगर हम डाइस थ्रो करें और मैं कहूँ कि नंबर फाइंड करना है सेवन, और आपको पता है सेवन नंबर हमारे डाइस पे होता ही नहीं है, तो वहाँ पे हमारा फेवरेबल आउटकम क्या हो जाएगा, जीरो, और probability हो जाएगी जीरो पॉइंट सिक्स जीरो। इसी तरह से अगर लेस देन सेवन नंबर चाहिए हमें तो हमारी probability six by six one हो जाएगी। तो इसलिए जो probability होती है उसकी वैल्यू हमेशा जीरो से वन के बीच में ही होती है। इम्पॉसिबल इवेंट की probability जीरो होती है और श्योर इवेंट की probability हमेशा वन होती है। तो इस तरह से ये हमने फिफ्थ यूनिट के सारे की POINTS कर लिए हैं। पूरा यूनिट फाइव हमने टू पार्ट्स में रिवाइज कर लिया है। I hope आप इसको ध्यान में रखेंगे। जब भी एग्जाम्स होंगे तो ये आपके बहुत काम आ जाएगा। आप दोनों की दोनों इसके पार्ट वन और पार्ट टू की वीडियोस देखेंगे और यूनिट फाइव फुल आपका रिवाइज हो जाएगा। Thank you.